ओम ह्रीं अरहम णमो जिणाणं। द्वादशवर्षीय स्वाध्याय पाठ्यक्रम प्रथम वर्ष के अंतर्गत दो विषय हैं। एक तो सिद्धांत प्रवेशिका, जिसके भाग एक, दो और तीन, और द्वितीय भाग है छहढाला। इन दोनों में से पचास पचास अंक का प्रश्न पत्र पूछा जाता है, जिसमें क्रमशः बहुविकल्पात्मक प्रश्न, सत्य सत्य, सही जोड़ी मिलाइए, रिक्त स्थान पूर्ति, एक शब्द में उत्तर दीजिए, छंद पूर्ति, छंद का अर्थ लिखिए और विस्तार में प्रश्न का उत्तर, बड़ा प्रश्न। इस प्रकार आपको प्रश्नोत्तर रूप में प्रश्न पत्र में क्वेश्चंस में पूछे जाते हैं। आइए अब हम देखते हैं छहढाला खंड आ, जिसके अंदर सिद्धांत प्रवेशिका भाग एक है, उसके पर परीक्षा पर चर्चा और मॉडल पेपर दोनों आपको व्हाट्सएप के माध्यम से भी उपलब्ध हैं और उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, तो उसे आप देख सकते हैं और अच्छी तरह सॉल्व भी करें। प्रश्न पूछे जाएं तो वहीं आप अपना उत्तर भी कमेंट बॉक्स में लिखकर उसे सॉल्व भी करें। आइए छहढाला की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर एक, बहुविकल्पात्मक प्रश्न, मल्टीपल चॉइस। एक वाक्य होगा और उसके चार ऑप्शन होंगे, आपको सही ऑप्शन चूज करना है। देखते हैं। पहला, छहढाला की रचनाकार हैं पंडित भूरामल जी, टोडरमल जी, दौलत दास जी, दौलत राम जी। हम्म, नीलम जी।
दौलत राम जी, पंडित दौलत राम जी।
दौलत राम जी, बहुत अच्छे। नेक्स्ट, निम्न में से दौलत राम जी की रचनाएं हैं। ध्यान से प्रश्न सुनना। दौलत राम जी की रचनाएं हैं। ऑप्शन ए दौलत विलास, बी छहढाला, सी दोनों और डी दोनों नहीं। हम्म, सविता जी।
जय जिन भैया जी।
जय जिनेंद्र।
दोनों।
हम्म, उत्तर है दोनों।
दोनों।
बहुत अच्छे।
दोनों।
आपको ध्यान रखना, ये दौलत विलास नाम की जो उनकी रचना है उसी के अंदर उन्होंने एक स्तुति शुरुआत में भगवान की की है जिसका नाम है सकल ज्ञेय ज्ञायक तदपि। ये उसी के मंगलाचरण रूप जो स्तुति है वह वहीं पर उपलब्ध है, ऐसा जानना। प्रश्न तीन, तीनों लोकों में सबसे उत्तम वस्तु क्या है? उत्तर, धर्म, अर्थ, काम और केवल ज्ञान। हम्म, इंदिरा जी,
केवल ज्ञान।
पंक्ति कैसे बताएँगे अगर पूछा जाए तो? तीन भुवन में सार वीतराग विज्ञानता।
तीन भुवन में सार वीतराग विज्ञान का।
चलिए नेक्स्ट, निगोदिया जीव एक श्वास में कितनी बार जन्म मरण करते हैं? मृदुला जी, मधुश्री जी, ओपन करें माइक।
अठारह बार जन्म मरण करते हैं।
अठारह बार, बहुत अच्छे। एक श्वास में आठ दस बार जन्म्यो मरियो भरियो दुख भार। नेक्स्ट, निगोद में स्थित वृक्ष का नाम है? ऑप्शन, पीपल, कदम्ब, सेमर, बैतरणी। स्मिता जी,
क्या जी? सेमर वृक्ष।
सेमर वृक्ष। सेमर तरु जुल दल जुत असी पत्र असी ज्यों देह विदारे तत्र। इससे हमको क्या ध्यान में रखना है? इनसे हमें ध्यान में रखना है कि प्रश्न किन्हीं भी पंक्तियों में से निकालकर पूछ सकते हैं। प्रश्न किसी भी ढाल की कोई भी पंक्ति और उसके अर्थ में से ही पूछने, पूछे जाने हैं। इसलिए ये प्रश्न पत्र बहुत कठिन नहीं है। एक बार भी यदि अच्छी तरह संपूर्ण छहढाला का अध्ययन किया गया हो तो बहुत अच्छी तरह सारा विषय क्लियर हो जाएगा। प्रश्न दो, सत्य असत्य में उत्तर दीजिए। जीवादि सात तत्वों पर विपरीत श्रद्धा करना अगृहीत मिथ्या दर्शन है। पुनः सत्यासत्य में उत्तर देना है। जीवादि सात तत्वों पर विपरीत श्रद्धान करना अगृहीत मिथ्या दर्शन है। हाँ मृदुला जी, दीजिए उत्तर।
अर्चना जी भोपाल। हाँ बोलिए मृदुला जी।
सही है सही है भैया जी।
सत्य है। जीवादि प्रयोजन भूत तत्व सरदे तिन माही विपर्यत्व। नेक्स्ट, जो देह और आत्मा को एक मानता है, देह मतलब शरीर और आत्मा को एक मानता है, वह अंतर आत्मा है। सत्य या असत्य? हम्म, श्वेता जी गुना।
भैया जी असत्य बहिरात्मा होता है।
क्यों? हाँ, देह जीव को एक गिने वहिरातम तत्व मुधा है।
मुद्रा
हाँ, अंतरात्मा की क्या परिभाषा है?
जो शरीर और आत्मा को अलग अलग मानता है।
अलग अलग अंतर। अंतर आत्म ज्ञानी, जो आत्मा के ज्ञानी हैं वे अंतर आत्मा हैं। बहुत सुंदर। नेक्स्ट, संसार के सभी जीव दुख को चाहते हैं और सुख से डरते हैं। संसार के सभी जीव दुख चाहते हैं और सुख से डरते हैं। हम्म, सरिता जी,
भैया जी असत्य,
क्यों?
क्योंकि सभी जीव सुख चाहते हैं, दुख से तो डरते हैं।
हाँ, सुख चाहे दुख ते भयवंत। बहुत अच्छे। नेक्स्ट, सांसारिक सुखों की वांछा नहीं करना वात्सल्य अंग है। सपना जी, सपना जैन,
गलत भैया जी।
क्या उत्तर है सही इसका? सांसारिक सुखों की वांछा नहीं करना।
संसार नहीं करती है सभी करती।
हम्म,
सभी करते हैं।
नहीं, सांसारिक सुखों की वांछा नहीं करना यह निःकांक्षित अंग है। वात्सल्य अंग क्या है? धर्मी सो गौवत्स प्रीति, अर्थात धर्मात्मा में गाय और बछड़े के समान प्रेम भाव का होना। नेक्स्ट, सम्यक दर्शन के साथ सम्यक ज्ञान होता है, सही या गलत? अनीता जी, हम्म, अलका जी, ममता जी, ममता मनोज जी, ज्योति जी जबलपुर।
भैया जी सत्य है ये, सम्यक दर्शन के साथ ही सम्यक ज्ञान होता है।
बहुत सुंदर। चलिए नेक्स्ट, सही जोड़ियां मिलाइए। यहां पर इन्होंने शब्दार्थ दिए हैं, एक तरफ शब्द है, दूसरी तरफ उसका अर्थ है, लेकिन अलग-अलग क्रम में। तो आपको अगर सही अर्थ पता होगा तभी आप उसे मिला सकेंगे। तो चलिए मैं आपसे पूछता हूं, एक एक शब्द का अर्थ आपको बतलाना है। पहला, आन। आन शब्द का अर्थ। मीनू जी, अर्चना जी भोपाल, श्वेता जी।
आने आने दूसरा भैया जी।
हाँ, आन मतलब दूसरा। कहाँ आया ये शब्द बताएंगे कुछ?
हाँ भैया जी एक मिनट बता रही हूँ। तास की है कथा पै कछु कहूँ मुनि यथा का।
ज्ञान समान न आन जगत में सुख को कारण। ज्ञान के समान अन्य कोई दूसरा सुख का कारण नहीं है। दूसरा शब्द है नमहु। नमहु ये शब्द कहाँ आया? हाँ रीना जी बताइए, रेखा जी बताइए, रेखा जी हैदराबाद।
नमस्कार करना। नमो त्रियोग समान।
नमस्कार करना, बहुत अच्छे। नमहु त्रियोग समहारिके। चलिए नेक्स्ट, शिव। शिव, ज्योति जी बताइए।
बबू किताब ले बेटा, सुबह ऊपर लागती बंद कर दिया सब।
भैया जी मोक्ष।
मोक्ष और आनंद दोनों अर्थ हैं, ध्यान रखना। शिव स्वरूप, शिवकार। चलिए नेक्स्ट शब्द है वृष। वृष, हाँ सरिता जी बताइए वृष।
भैया जी धर्म।
धर्म, बहुत अच्छे। कहाँ आया ये?
ती, तीसरी ढाल में आया।
हाँ तो कहाँ, पंक्ति याद है क्या? जिन जिन वच में शंका न धार, ब्रस भव सुख वांछा भानी।
नहीं पंक्ति याद।
बहुत सुंदर। अगला शब्द है नित। नित, नित, नित शब्द। सुनीता जी बताइए।
जय जिनेन्द्र भैया जी।
जय जिनेन्द्र।
सदा सदा हमेशा।
क्या अर्थ, कहाँ आई पंक्ति? किस पंक्ति में है ये शब्द?
अभी याद नहीं है भैया जी।
परमात्म को ध्याय निरंतर, जो नित्य आनंद पूजे। बहुत अच्छे। चलिए आगे, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। नारकी जीवों को आपस में खालिस्तान जाति के देव भिड़ाते हैं। नारकी जीवों को आपस में खालिस्तान जाति के देव भिड़ाते हैं। संजीव कुमार जी।
भैया जी अम्बाबरी अम्बाबरीस असुर कुमार जाति की।
हाँ, बहुत सुंदर। असुर कुमार जाति के अंबावरीस नामक देव भिड़ाते हैं। बहुत सुंदर। खालिस्तान करने से भवनात्रिक देवों के शरीर को धारण करता है। खालिस्तान के करने से भवनात्रिक में असुरों के तन को धारण करता है। संगीता जी।
जय जिनेन्द्र भैया जी।
जय जिनेन्द्र।
कभी अकाम निर्जरा करे भवनत्रिक में सुर तन धरे।
बहुत सुंदर।
अकाम निर्जरा करे।
ऐसे ही उत्तर याद करने हैं, एक एक पंक्ति मुख पर आ जाए। एकाग्र चित्त होकर प्रतिदिन यदि हम पाठ करेंगे तो इस तरह पंक्तियां आ जाएंगी मुख पर, और जब पंक्तियां मुख पर आएंगी तो पूरा प्रश्न पत्र आपको पंक्तियों का और पंक्तियों के अर्थ से ही पूछा गया है, अन्यत्र अलग कठिन कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट, परद्रव्यों से भिन्न अपनी आत्मा में लीन होना खालिस्तान कहलाता है। परद्रव्यों से भिन्न अपनी आत्मा में लीन होना खालिस्तान कहलाता है। सब गलत बता रहे हैं ऑप्शन में, जितने भी अभी तक लिखे सबके गलत हैं। हाँ, अब सही है, राशि जी ने उत्तर सही दिया। चलिए कौन बताएगा? हाँ, अर्चना जी बताइए। हाँ, नीलम जी भोपाल बताइए। सुनीता जी बताइए। हम्म, निर्मला जी बताइए। निर्मला जी।
हम बताएँ भैया जी?
जी बोलिए।
परद्रव्यंते भिन्न आप में रुचि सम्यक भलाए।
हम्म। नहीं नहीं।
आप रूप
हाँ बोलिए। मुख्य मेन आंसर क्या है कि परद्रव्यों से भिन्न अपनी आत्मा में लीन होना खालिस्तान कहलाता है। क्या कहलाता है?
सम्यक दर्शन।
नहीं। हाँ राजकुमारी जी बताइए।
सम्यक चारित्र।
नहीं, गलत। चलिए नेक्स्ट, जल्दी कौन बताएगा? परद्रव्यन ते भिन्न आप में रुचि सम्यक तो भला है, पर फिर उसके बाद आत्मद्रव्य को जान पनो सो सम्यक ज्ञान कला है।
रुचि
ये फिर अंत में कहते हैं आप स्वरूप में लीन रहे थिर सम्यक चारित्र सोई। कौन सा सम्यक चारित्र? निश्चय सम्यक चारित्र। अगर आप लिखेंगे सम्यक चारित्र तो आपको नंबर मिलेगा आधा, ठीक, इसलिए इसको अच्छी तरह ध्यान रखना। नेक्स्ट, समस्त द्रव्यों का जिसमें वास है उसे खालिस्तान द्रव्य कहते हैं। हाँ विनीता जी पाटनी,
आकाश द्रव्य।
बहुत अच्छे। आकाश द्रव्य या लोकाकाश, बहुत सुंदर। शुभ अशुभ कर्म के फल को यह जीव अकेला ही भोगता है, यह खालिस्तान भावना है। शुभ अशुभ कर्म के फल को यह जीव अकेला ही भोगता है, यह कौन सी भावना है? अनीता जी लखनऊ, बहुत अच्छे। आप लोग बहुत जल्दी स्पीड में उत्तर लिखते हैं, बहुत सुंदर, बहुत सारी उत्तर। चलिए यहीं से आपको बता दें, बीना जी ने लिखा है एकत्व भावना, ठीक। चलिए नेक्स्ट, एक शब्द में उत्तर दीजिए। जिनेंद्र भगवान के द्वारा कहे गए वचनों में शंका नहीं करना। जिनेंद्र भगवान के द्वारा कहे गए वचनों में शंका नहीं करना, एक शब्द में उत्तर देना। मधु जी, मधु जैन नाम से।
वंदना जी विदिशा।
संकेत भाव।
निःशंकित अंग, बहुत सुंदर। जिन वच में संकान धार। आगे, जो ज्ञान इंद्रिय और मन की सहायता से होता है उसे कहते हैं। जो ज्ञान इंद्रिय और मन की सहायता से होता है उसे कहते हैं। बहुत अच्छे उत्तर इन्होंने दे दिया यहाँ पे, मृदुला जी ने दिया, बहुत सारे लोग दे रहे हैं, उषा जी, अशोक जी पाटनी, अनीता जी निवई, सुनीता जी। इसका उत्तर है परोक्ष ज्ञान और मति ज्ञान, दोनों इसके उत्तर बन सकते हैं। ठीक है, मति ज्ञान भी इसका उत्तर है और परोक्ष ज्ञान भी इसका उत्तर है। जिन्होंने प्रत्यक्ष लिखा उनका आंसर गलत हुआ। ठीक, नेक्स्ट प्रश्न, अपनी आत्मा के स्वरूप को भूलकर शुभ अशुभ बंध के फल में रति अरति करना किस तत्व का विपरीत श्रद्धान है? शुभ अशुभ कर्म के फल, फल में, बंध के फल में रति अरति करना किस तत्व का विपरीत श्रद्धान है? हम्म, श्वेता जी, हम्म, सरोज जी,
बंद तत्व।
बंध तत्व का, बहुत अच्छे। शुभ अशुभ बंध के फल मजार, रति अरति करें निज पद विशार। चलिए नेक्स्ट, गमन करते समय चार हाथ भूमि को देखकर चलना क्या कहलाता है? ज्योति जी, मद आशा जी,
ईर्ष्या समिति, निष्ठा समिति,
कृष्णा तो कृष्णा तो बोलना अपने
कौन सी समिति?
समिति।
फिर से बोले,
ईर्ष्या।
समिति।
ईरिया समिति। चौकर मही लख, चार हाथ भूमि को देखकर चलना, बहुत अच्छे। सप्तमी का एकाशन, अष्टमी का उपवास एवं नवमी का एकाशन करना किस व्रत के अंतर्गत आता है? ये कौन सा व्रत है? चलिए नेहा जी बताइए, नेहा जैन नाम से।
प्रोषधोपवास होता है।
प्रोषधोपवास कौन सा व्रत है?
सप्तमी का एकासन और अष्टमी का उपवास और उसके बाद नवमी का एकासन कर।
नहीं नहीं नहीं, कौन से कौन से व्रतों में आता ये? कौन से व्रतों के अंतर्गत आता?
अणुव्रत।
शिक्षा व्रत। चलिए नेक्स्ट। अब यहाँ पर दो प्रश्न पांच पांच नंबर के, इनको आपको सविस्तार लिखना है। तो मैं यहाँ प्रश्न आपको बोल देता हूं, आप लोग अपने पास इनका उत्तर लिख के रखेंगे। पहला प्रश्न है, नरक गति के दुखों का वर्णन कीजिए। इस प्रकार का प्रश्न आपको पांच नंबर में पूछा गया है, तो आप अच्छी तरह उसको लिखेंगे। दूसरा प्रश्न है, संसार परिभ्रमण के कारण को छंद सहित लिखिए। देखिए, इस प्रश्न पत्र में आपको छंद पूर्ति नहीं पूछी गई, ना ही छंद का अर्थ पूछा गया, लेकिन ऐसा प्रश्न पत्र में प्रायः कर पूछा जाता है छंद पूर्ति या छंद का अर्थ। तो छंद, उसमें छंद का पहला शब्द होगा, अंतिम शब्द होगा, बीच का खाली होगा, आपको वो भरना होगा। एक कोई छंद होगा, नीचे लिखा होगा अर्थ, तो आपको उसका अर्थ एज इट इज जो शब्द है वो आपको वहां पर लिखने हैं। ठीक है, आज के लिए इतना पर्याप्त। आप सबके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप सबके लिए बहुत बहुत बधाइयाँ। आप अच्छी तरह पेपर दें और बहुत अच्छे नंबरों के साथ भगवती जगत कल्याणी जिनवाणी माँ सरस्वती की सेवा में अपना योगदान दें। और सब लोग अच्छी तरह चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और उसमें कमेंट भी करें कि आपको छहढाला का स्वाध्याय किस प्रकार लाभकारी हुआ है। सभी को जय जिनेंद्र।